हेलो फ्रेंड्स चेतनास किचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे ड्राइब वेज मंचूरियन तो उसके लिए यहां हमने लिया है थोड़ी सी पत्ता गूबी जिसे हमने इस सरी किसे कद्दू कस कर लिया है यहां हमने कुछ गाजर लिया है इसे भी हमने बारीख बा बाग में ग्रेवी के लिए बचा लिया है अब हम अपना डो तयार कर लेते हैं मंचूरियन बॉल्स का यह जो हमने सारी सबजियां लिया है यह इसमें मिक्स कर लेते है अब हम इन सारी सबजियों में थोड़ा सा डालेंगे मैदा तक्रीबन दो बड़े चम्मच और अगर हमें कम पढ़ता है तो हम थोड़ा सा और बाद में लाएंगे और थोड़ा हम यहां पर डाल रहे हैं अरा रोट यह भी हमने कुछ दो तीन चम्मच डालना है और अगर कम पढ़ता है अगर हमें ऐसा लगता है कि हमारा डो थोड़ा सॉफ्ट है तो हम और इसमें मिक्स करेंगी थोड़ा सा हम इसमें डाल रहे हैं आदी चम्मच के करीब काली मिर्च पाउडर और आदी चम्मच हम यहां पर डाल रहे हैं इसमें नमक अब इन सब चीजों को इस तरीके से मिक्स कर लेते है और एक ड्रू की शेइप में इसको हम बना लेंगे न सारी सब्जी और यहां पर हम यह थोड़ा रीमेर्श हमने कट करके ले लिए इसमें से थोड़ी सी हरीमेर्श हम अभी डाल देते हैं इसके इ побед इंडरी और यह बाकी की हाडी मेर्ष, हम ग्रेविय में डेड करेंगे देखिए हमारा डो् तयार हो गया हैं इसमें हमने उसके बाद दो चमच मैदा और दो चमच अररृ लीड़ शहां टाला था अब हम इने फ्राइ कर लेते हैं और यहां हमने यह कढाई ले ली है इसमें हमने तेल लिया यह थोड़ा गरम कर लेते हैं तेल को अब हम इसमें अपने मंचूरियन बॉल्स फ्राइ होने के लिए डाल देते हैं अब हम इने फ्राइ करने लिए और प्रॉपर गोल्डन बॉल्स को इस तरीके से लिए अब हम इने फ्राइ करने डाल देते हैं अब हम इने गोल्डन बॉल्स होने तक आकी पिछे से अच्छे से सेखेंगे उसके बाद हम इसकी ग्रेवी तयार करेंगे हमारे मंचूरियन बॉल्स फ्राइ होकर तयार हैं अब हम इसकी ग्रेवी तयार कर लेते हैं बची वी हरे मिर्च ता इसे अंदर डाल देते हैं अब यह थोड़ी सी गोभी विषी और थोड़ी सी बारिक कटी शिमना मिर्च जो हमने बचाई थी इसे थी इसके अंदर डाल देते हैं अब इसे हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं अब अब इसमें ये सॉस एट कर रहे हैं ये हमने दो चम्मच टमाटो कैचप ली है ये इसके अंदर डार लेते हैं अब इसमें दो चम्मच हमने ग्रेन चिली सॉस ली है ये भी इसकेंदर आल देते हैं और ये छोटा चम्मच हमने आएं सोया सॉस ली है ये इसकेंदर लिक्स कर लेते हैं और ये एक तो चोटे चम्मच हम इसमें ग्रेन डाल देएं इसमें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब स्वित्वर से मसाले डाल देते हैं एक चम्मच हम इसमें डाल देएं कालिमेज पाउडर आदा चम्मच हम नमक डाल देएं ये आप स्वादा मुसार नमक ले सकते हैं और चथाई चम्मच हम यान आनने कश्मीरी लाल मेर्च पाउडर ये हम थोड़ा से इसलिक आर रहे हैं कि इससे फ्लीवर भी आजेगा और थोड़ा सा कलर भी हमारा अच्छे आज़ा अब इससे अच्छे से एक बार अच्छे से लिक्स कर लेता हैं बॉमुलेट पकने देते हैं अपने इस सारे इसाले की और अपने इस ब्रेवी में अपनी इस मंचूरियल वाउस को आज कर देते हैं हमारे ड्राइब वेज मंचूरियन बनकर तयार हैं देखे कितने अच्छे लग रहे हैं और अगर आपको मेरी रेसिपीज अच्छे लगते हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना बोलें थैंक यू